स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel RNR RUFFON में, जिसमें आप पढ़ रहे हैं kc sinha बुक का मैट्रिक्स चैप्टर का सॉल्यूशन एक्सरसाइज 5.4, सॉरी 5.4। हम 5.4 का पहले वीडियो में आपको क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 6 तक सॉल्यूशन बता चुके हैं। अब 7 नंबर क्वेश्चन से सॉल्यूशन सुनिएगा। कहा जा रहा है एक मैट्रिक्स है जिसका एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन का प्रयोग कर करके ए इनवर्स निकालना है, ठीक है। तो मान लो ये मैट्रिक्स ए है 4 5 3 4। तो अगर इसका ए इनवर्स निकालना है तो पहले ये लाइन लिखना होगा कि first of all we write A equal to I A. सबसे पहले हम लोग ध्यान देते हैं इस पर कि हम लोग ए बराबर आई ए लिख सकते हैं और ए के बदले में आपको जो मैट्रिक्स दिया गया है 4 5 3 4 इसी को लिखना है। आई के बदले में यूनिट मैट्रिक्स 1 0 0 1 into A. इस वीडियो को देखने से पहले आप पार्ट 1 का वीडियो देख लीजिएगा, उसमें ज़्यादा बड़-, ज़्यादा डिटेल से समझाया है। इस, इसको यूँ ही बना दे, बनाते चलते हैं। चलिए, तो हमारा पहला फोकस होता है कि इस एलिमेंट को कैसे जीरो किया जाए, और उसके बाद अगर ये एलिमेंट जीरो हो जाता है तो सेकंड फोकस इस पर होता है कि इसको जीरो कैसे किया जाए। तो 5 में आप प्रॉपर कोई गुना नहीं कर सकते, जब भी गुना करना है तो या तो रो में या तो कॉलम में। तो हम दो तरीके का ट्रांसफॉर्मेशन अपना, अपनाते हैं, यूजिंग रो ट्रांसफॉर्मेशन, या तो रो ट्रांसफॉर्मेशन अपनाइए या फिर कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन अपना सकते हैं, दोनों में से कोई एक। यहाँ जीरो लाने के लिए आप पहले रो में 4 से गुना कर दीजिए ताकि 5 गुना 4 20 आ जाए, इसमें 5 से गुना कर दिए ताकि भी 20 आ जाए, उसके बाद घटा दें। आर वन, आर वन में आपको 4 मल्टीप्लाई कर देना है, four R one minus five R two. R one में 4 से मल्टीप्लाई कर देना है, आर टू में 5 से, उसके बाद इसको घटा देना है। तो चलो देखते हैं वही कर कर करके। Four into R one, R one यहाँ 4 है तो 4 ही रहेगा, minus five into R two, और 4 के सामने are to जो है 3 है। चलिए एक हिस्सा हो गया इसमें। अब ये आर वन यहाँ 4 है, 5 है सॉरी, तो फोर इंटू आर वन के जगह 5 है ना, 5 है, minus minus five into R two, तो are to दिया जा रहा है क्या, R one, sorry R two दिया जा रहा है 4, तो 4 लिख सकते हैं।
अब यहाँ से और सेकेंड रो में कुछ नहीं करना है, थ्री फोर जैसे था वैसे रहने दें, इसके साथ कुछ नहीं करना है। इक्वल टू में जो काम आपने इधर के लिए किया है वही काम उधर भी करिए। तो four into four into R one के जगह एक है, एक रहने दीजिए, माइनस फाइव इंटू एक के सामने are to जो है ज़ीरो है। चलो वही काम यहाँ भी करो, four into R one, R one zero है, है ना, minus five into R two, R two यहाँ वन है, बाकी ज़ीरो वन जस का तस। और लास्ट में गुना में ए जरूर होगा, ठीक है। चलिए इसको सोल्व कर लेते हैं। चार गुना चार सोलह माइनस पंद्रह, तो सोलह माइनस पंद्रह वन, चार गुना पाँच बीस माइनस बीस, ये कैंसिल होकर zero, three four, five into zero zero, यहाँ four, four into zero zero और माइनस फाइव ज़ीरो वन गुना में ए। तो ये रहा, इसको तीन से अगर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये तीन हो जाएगा, एक गुना तीन तीन हो जाएगा, और तब घटा देंगे। तो are to में हमने क्या कर रखा है, R two minus three R one, और अगर ऐसा करते हैं तो आसानी से बन जाएगा। फर्स्ट रो को जस का तस वन जीरो छोड़ दीजिए, आर टू जस three minus three R one, R one three के सामने वन है, वन लिखेंगे। Are to यहाँ फोर है, minus three into R one zero है तो zero, four minus five, R two यहाँ ज़ीरो है, zero minus three into R one यहाँ फोर है, are to यहाँ ध्यान दीजिएगा, are to यहाँ एक है, एक minus three into R one, R one के जगह माइनस फाइव है, गुना में एक, one zero, three minus three zero और फोर माइनस ज़ीरो फोर बराबर में फोर माइनस फाइव माइनस बारह, माइनस माइनस प्लस में पंद्रह प्लस एक सोलह गुना में एक। एक काम आपको और करना है, यहाँ एक लाना है और एक लाने के लिए are to को चार से मल्टीप्लाई कर देना है, one by four R two, ठीक है ना। और अगर चार से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो आपका काम हो जाना है।
सॉरी चार से मल्टीप्लाई नहीं करना है, चार से भागा देना है। आर वन जो है वन ज़ीरो जस का तस, ज़ीरो को चार से भागा देंगे ज़ीरो, चार को चार से भागा देंगे वन, इक्वल टू में। पहला रो में कुछ नहीं करना है, जस के तस। सेकेंड रो में चार से भागा दिए तो माइनस बारह को चार से भागा दीजिएगा तो माइनस तीन, है ना, और सोलह को चार से भागा दीजिएगा तो चार, और गुना में ए। और आपको हमने पहले भी बताया था कि यही ई आई आएगा, ई बी आई ए, तो ई जो है ए के साथ जो है वही ए इनवर्स कहलाता है। तो ए इनवर्स बराबर आ गया चार माइनस पाँच माइनस तीन चार, ठीक है। अगला question, three minus one minus four two, हमें इसका इनवर्स निकालना है, तो फिर से आपको यही करना होगा, मान लेना है ए, ए बराबर three minus one minus four two. अब इसका इनवर्स अगर निकालना चाहते हैं तो सबसे पहला काम आपको यही करना होगा, लिखना होगा कि first of all we write A equal to I A. A जो है वो है तीन माइनस एक माइनस चार दो, आई जो है वन जीरो जीरो वन और गुना में ए। चलिए ठीक है, तो हमें दो काम करने हैं, पहला काम इसको जीरो और दूसरा काम इसको जीरो। अगर ये दोनों काम सही सही कर लिए तो आपका आंसर आने में दिक्कत नहीं होगा। आर वन जस के तस छोड़ देंगे तो आर वन सॉरी जस के तस नहीं छोड़ना है, दो से गुना कर देना है ताकि माइनस दो और फिर दो जोड़ें तो जीरो हो जाए। टू इंटू आर वन और प्लस में are to, ठीक है, two into R one, R one जो है तीन प्लस में are to, are to जो है, are to जो है वो माइनस चार है, तो प्लस माइनस माइनस चार होगा, प्लस माइनस माइनस चार तो सिर्फ माइनस चार लिखाएगा। Two into R one, R one जो है वो माइनस वन प्लस में are to जो है वो टू है, माइनस फोर टू बराबर में वन जीरो जीरो वन गुना में ए।
दो गुना तीन छः छः माइनस चार तो six minus four two, minus दो प्लस दो ज़ीरो, माइनस चार यहाँ दो। ओह सॉरी, जो काम आपने इधर के लिए किया है वही काम आपको इधर के लिए भी करना होता है, तो ये थोड़ा सा रॉन्ग हो गया है, उसको सुधार लेते हैं। टू इंटू आर वन, ऐसा करते हैं ना, लिख देते हैं डायरेक्ट यहाँ पर हल कर करके। तो two into R one, R one के जगह एक है, अब प्लस में are to, are to के जगह जीरो है, तो दो प्लस जीरो यहाँ सिर्फ और सिर्फ दो ही आएगा। अगला है यहाँ, तो टू इंटू आर वन के जगह अब जीरो है, अब plus R two, R two के जगह एक है, तो सिर्फ और सिर्फ एक आ जाएगा, ठीक है ना। चलिए, जो काम आपने इधर के लिए किया है वही काम आप, अच्छा इधर तो अभी कुछ नहीं किए हैं, सेम सेम जस का तस यहाँ छोड़ देंगे और गुना में लिख देंगे ए। अब आगे यहाँ हमें जीरो चाहिए, ये वाला हिस्सा जीरो ही चाहिए, तो अगर दो को दो से और गुना कर दें तो चार हो जाएगा, माइनस चार में चार जोड़ दिया जाएगा तो जरूर जीरो आ जाएगा। तो ऑपरेशन are to में करना है, ठीक है। तो are to को कुछ नहीं करना, are to जस के तस, plus two into R one, two zero, R two यहाँ जस के तस माइनस चार, अब plus two into R one, R one के जगह दो, फिर है are to, are to के जगह पर two plus two into R one, R one के जगह जीरो। अच्छा यहाँ टू वन, फर्स्ट रो में कुछ नहीं करना है जस के तस, are to यहाँ जीरो लिखना है, लिख देंगे। अब plus two into R one, तो आर वन यहाँ टू है, R two, R two one लिखेंगे, plus two into R one, R one यहाँ एक है, गुना में ए, टू जीरो प्लस चार माइनस चार जीरो, आई कैंसिल तो सिर्फ टू, टू वन, दो गुना दो चार, दो गुना एक दो और प्लस एक तीन, गुना में ए। यहाँ एक लाने के लिए और यहाँ भी एक लाने के लिए हमें काम करना क्या होगा, भाग दे देना होगा। वो कैसे दिखलाते हैं, आर वन को भी टू से डिवाइड कर दीजिए और are to को भी टू से डिवाइड कर दीजिए, ठीक है। तो आपको आंसर आने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो डिवाइड करेगा तो यहाँ वन जीरो, टू को टू से डिवाइड करेगा तो वन, यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, और टू को फिर डिवाइड करेगा, जीरो को दो से डिवाइड करेगा तो जीरो ही, दो को दो से डिवाइड करेगा तो वन, दो को दो से डिवाइड करेगा वन, यहाँ वन बाई टू, चार को दो से डिवाइड करेगा टू, यहाँ थ्री बाई टू, गुना में ए, ठीक है। तो यही हमारा ए इनवर्स आ गया। Therefore A inverse equal to one, one by two, two, three by two, ये हमारा आंसर मिल गया। तो अगर आपको इनवर्स निकालना है तो ऐसे मौकों पर ध्यान रखना है कि कोई भी स्टेप खाली ना छूटे, क्योंकि स्टेप छूटेगा गलतियां होगी, और गलतियां अगर हो गई, अगर एक जगह भी गलत हो गया तो समझ लो कि पूरा का पूरा मैट्रिक्स, पूरा का पूरा आंसर ही हमारा गलत हो जाएगा। चलिए हमारा क्वेश्चन नंबर अभी और है नाइन, है ना। अच्छा ये देखो अलग ही टाइप का मैट्रिक्स है, दिखलाते हैं इसमें क्या है वो बतलाते हैं। अगर इनवर्स में ये भी कहा जाता ना कि यदि एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन का प्रयोग करें और किसी एक रो का या किसी एक कॉलम का कुल्हे का कुल्हे एलिमेंट जीरो हो जाए तो समझ लो कि उसका इनवर्स नहीं निकाला जा सकता है, जैसा कि ये हमको दिख रहा है। देखिए चलते हैं A equal to two one four two. ऐसे तो पहचाना इससे भी जाता है कि यदि रो जो है कॉलम के प्रोपोर्शनल हो जाए तो इसका इनवर्स नहीं निकाला जा सकता है। जैसे देखो दो दूनी चार, आई गुने दो दो, ए बराबर हो गया टू वन फोर टू। अब यहाँ अगर कहें तो हमारा रूल तो यही है कि first of all we write A equal to I A. A आप जानते हैं कि टू वन फोर टू होगा, आई जानते हैं कि वन जीरो जीरो वन होगा, आई इंटू में ए। आपको स्टेप भी अच्छे ढंग से ध्यान में होगा कि हमें यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ये काम करना है, यहाँ जीरो लाना है।
और ज़ीरो लाने के लिए दो से गुना करना होगा तो एक में तो खाली करेंगे नहीं, आर वन में पूरे करना पड़ेगा। तो आर वन में टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, टू आर वन माइनस में आर टू को खाली घटा दीजिए, क्योंकि दो गुना एक दो और माइनस दो ज़ीरो हो जाएगा। तो two into R one, R one के जगह पर पहले तो दो ही है, और minus R two, R two के जगह चार है। फिर है two into R one, R one जो है वो एक है, और माइनस आर टू के जगह पर दो है, four two. Two into R one जो है वो एक है, माइनस आर टू के जगह पर ज़ीरो है, टू इंटू आर वन के जगह पर ज़ीरो है, है ना, टू ठीक है, आर वन के जगह पर ज़ीरो है, माइनस आर टू के जगह पर वन है, ज़ीरो वन गुना में ए। अब जरा ध्यान दें तो ये सबका सब ज़ीरो हो जा रहा है, पहला रो का कुल एलिमेंट ज़ीरो हो जा रहा है। दो गुना दो चार माइनस चार zero, two minus two zero, four two बराबर में। Two into one two, two into zero zero minus one minus one zero one और गुना में ए। आपको हमने पहले कहा था कि अगर किसी भी मैट्रिक्स में ऑपरेशन का इस्तेमाल करें और किसी एक रो का कुल्हे का कुल्हे इन्वर् कुल्हे का कुल्हे एलिमेंट ज़ीरो हो जाता है, कोई एक रो में या कोई एक कॉलम में, तो हम यहाँ लिखेंगे A inverse does not exist, does not exist. ठीक है, चलिए ठीक है। Question number ten, let A equal to one minus one two three, ठीक है ना। तो हमारे पास में जो रूल है वो यही है कि first of all we write A equal to I A. तो ए जो दिया गया है वो one minus minus one two three और आई के जगह दिया गया है one zero zero one, I into में ए।
हम पहले काम को समझते हैं और पहला काम यही कह रहा है कि यहाँ आपको ज़ीरो लाना है। ज़ीरो लाने के लिए तीन से अगर गुना कर दें तो माइनस तीन, आई वाला तीन अगर जोड़ दें तो ज़ीरो हो जाएगा। और उसके बाद फिर यहाँ सोचेंगे ज़ीरो कैसे आवेगा। तो आर वन में तीन से गुना कर दीजिए, थ्री आर वन है ना, अब प्लस में are to, तो थ्री इंटू आर वन के जगह एक और प्लस में are to के जगह, are to के जगह दो, तीन गुना आर वन के जगह माइनस एक और प्लस are to के जगह पर, are to के जगह पर तीन, टू थ्री। अच्छा three R one plus R two, तो थ्री आर वन के जगह एक और प्लस are to के जगह पर जीरो, ठीक है ना। Three into R one, R one के जगह पर, ये ध्यान दें, आर वन के जगह जीरो और प्लस में are to, are to के जगह एक, बाकी जीरो वन गुना में ए। तीन प्लस दो तो पाँच, माइनस तीन प्लस तीन तो जीरो, दो तीन, तीन गुना एक तीन, तीन गुना जीरो जीरो प्लस एक एक, जीरो वन गुना में ए। चलिए अभी और बातें हैं। अब इसको जीरो करना है और इसको जीरो करने के लिए हमें इसको पाँच से और इसको दो से मल्टीप्लाई करना होगा। Are to को पाँच से मल्टीप्लाई कर दीजिए तब पाँच दूनी दस और minus two into R one, five zero, five into R two, R two जो है वो है दो, minus two into R one जो है वो है पाँच, फिर है फाइव गुने are to, are to जो है वो तीन, minus two into R one, R one जो है वो है जीरो, थ्री वन, अच्छा फाइव इंटू are to है और are to जो है वो है जीरो, है ना। अब minus two into R one है और आर वन जो है वो है तीन। फिर ये देखो फाइव इंटू are to है और are to जो है वो एक है, minus two into minus two into R one, R one जो है वो एक है, गुना में ए। फाइव इंटू are to के जगह एक माइनस दो गुना आर वन के जगह एक। फाइव जीरो, पाँच दूने दस माइनस दस जीरो, पाँच या पंद्रह माइनस जीरो तो पंद्रह। थ्री वन, पाँच गुना जीरो जीरो माइनस छः, पाँच गुना एक पाँच माइनस दो तीन गुना में ए। हमारा काम बस इतना ही है कि इसको फाइव से डिवाइड करना है और इसको पंद्रह से, दोनों डिवाइड कर करके उसके बाद आंसर ले आएंगे। तो आर वन को वन बटा फाइव आर वन लिख देना है और are to में लिख देना है one by fifteen R two, और जो आ जाए कैलकुलेशन कर कर करके ए के साथ में गुना में वही हमारा इनवर्स निकल जाएगा। ठीक है, जगह तो चाहिए ही। चलिए देखते हैं। तो पाँच से डिवाइड जैसे ही करोगे आर वन को तो यहाँ वन और जीरो को तो खैर किसी चीज से भी भागा दो जीरो ही रहेगा। पंद्रह से भागा दोगे जीरो में तो जीरो ही रहेगा, पंद्रह को पंद्रह से भागा दोगे तो एक हो जाएगा। तीन को जो है पाँच से भागा दोगे तो तीन बटा पाँच, और एक को पाँच से भागा दोगे तो एक बटा पाँच, माइनस छः बटा पंद्रह, तीन बटा पंद्रह गुना में ए। यही हो गया आपका A inverse. A inverse equal to तीन बटा पाँच, एक बटा पाँच, तीन दूना छः, तीन पच्चे पंद्रह, है ना। तो माइनस टू बाई फाइव और तीन से पंद्रह पाँच बार में तो वन बाई फाइव। एक काम कर सकते हो, वन बाई फाइव कॉमन ले सकते हो। तो वन बाई फाइव कॉमन लिया तो यहाँ थ्री, यहाँ वन, यहाँ माइनस टू, यहाँ वन, ये हमारा हो गया ए इनवर्स। ठीक है, तो ये रहा क्वेश्चन नंबर हमारा टेन। अगला क्वेश्चन है इलेवन।
उसी तरीके का है, कुछ भी अलग नहीं है, ज़्यादा अलग नहीं है, आप थोड़ा सा ध्यान दो तो आराम से बना सकते हो। लेट ए बराबर two minus three minus one two. First of all we write A equal to I A. A जो दिया गया है वो है two minus three minus one two. I जो दिया गया है वो है वन ज़ीरो ज़ीरो वन और गुना में ए, ठीक है ना। तो हम लोग क्या काम करते हैं कि इसका इन्वर्स निकालना है एलिमेंट्री ऑपरेशन का प्रयोग कर कर करके। तो हम लोग पहले ध्यान देते हैं। अच्छा, यहाँ एक चीज और, हर एक क्वेश्चन में ये चीज जरूर जोड़ दीजिएगा, यूजिंग रो ट्रांसफॉर्मेशन। जिस ट्रांसफॉर्मेशन का प्रयोग कर रहे हैं उसको जरूर लिख दीजिएगा, ठीक है। तो पहला काम हमको यहाँ ये जीरो करना है। ये जीरो अगर आ गया तभी हम दूसरा कुछ सोचेंगे। तो माइनस तीन है, दो अगर गुना कर दें तो माइनस छः, अगर हम तीन गुना कर दें तो प्लस छः, अब माइनस छः प्लस छः जीरो हो जाएगा। आर वन, आर वन में दूसरे गुना कर दीजिए, टू आर वन, अब प्लस थ्री आर टू। देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, two into R one, R one जो है वो टू है, अब plus three R two, R two जो है वो माइनस एक है, चलो रहने दो। अगला फिर देखते हैं, टू इंटू आर वन जो है वो माइनस तीन है, और plus three into R two जो है वो टू है। चलो कोई बात नहीं, माइनस एक दो जस के तस। यही काम आप इधर भी कर लो, टू इंटू आर वन, तो टू इंटू, इसमें जरा देखिए आर वन में क्या है, तो आर वन में एक है, पहले एक लिखेंगे, plus three into plus three into R two है, और are to के जगह जीरो है तो हम जीरो लिखेंगे। एक काम और है कि two into R one, R one zero है, plus three into R two, तो थ्री इंटू वन या अर्थात तीन हो जाएगा, बाकी जीरो वन।
दरअसल जगह थोड़ा कम है और कुछ नहीं, ठीक है। अब गुना में ए मैट्रिक्स है, इधर से बना देते हैं, जगह इधर मिलेगा। दो गुना दो चार और तीन गुना माइनस एक माइनस तीन, तो चार माइनस तीन एक, दो गुना माइनस तीन माइनस छः और तीन गुना दो प्लस छः, तो जीरो माइनस एक दो, तीन गुना जीरो जीरो, सिर्फ दो गुना एक दो, दो गुना जीरो जीरो, यहाँ तीन जीरो वन गुना में ए। इसको जीरो करना है और जीरो करने के लिए हमें are to में आर वन जोड़ देना होगा। तो माइनस एक प्लस आर वन जो है वो प्लस एक, are to जो है टू और प्लस आर वन जो है वो zero, two three, R two जो है वो है जीरो और प्लस आर वन जो है टू, are to जो है वो है वन और प्लस आर वन जो है वो तीन है गुना में ए। वन जीरो माइनस एक प्लस एक zero two, two three two four into में ए। यहाँ वन चाहिए तो are to को हमें टू से डिवाइड करना होगा, one by two R two, तो वन जीरो उसमें आर वन में कोई फर्क नहीं पड़ता, जीरो को दो से भागा दो तो जीरो और दो को दो से भागा दो तो one, two three R one में कोई फर्क नहीं पड़ता, इसमें दो से भागा दो तो वन और चार को दो से भागा दो तो two I into A. Therefore A inverse, A inverse आता रहेगा टू थ्री वन टू, ठीक है। इस तरीके से आपका इस प्रॉब्लम का भी आंसर मिल गया है। अब अगला क्वेश्चन है ट्वेल्व, ध्यान दे तो इसका इन्वर्स नहीं निकलेगा, माइनस पाँच गुने दो करोगे, माइनस पाँच गुने माइनस दो करोगे तो दस, और एक गुने माइनस दो करोगे तो माइनस दो निकलेगा तो नहीं, लेकिन फिर भी आपको इतना करके छोड़ देना है कि लेट ए इक्वल टू दस माइनस दो माइनस पाँच एक। First of all We write A equal to I A. A जो है वो है दस माइनस दो माइनस पाँच एक, वाई जो है वन जीरो जीरो वन गुना में ए। अब आपको काम क्या करना है, ये जीरो करना है और आप खुद बता सकते हो कि आपको इसमें कितना गुना करना पड़ेगा। तो माना दो गुना करिएगा तभी इसके बराबर आवेगा, उसके बाद घटा देंगे, ठीक है। या फिर आप दो गुना करिए और जोड़ दीजिए आर वन में, तो आर वन में कुछ नहीं करना है, माइनस दो ऐसे रह दीजिए, plus two into R two, दस आर वन जस के तस, plus two into R two, R two जो है वो माइनस पाँच है, यहाँ है आर वन, आर वन जो है माइनस दो और plus two into R two, R two जो है वन है, माइनस पाँच एक जस के तस। आप उधर भी ये काम कर सकते हैं कि आर वन जो है वो एक है तो पहले एक लिख दो और plus two into R two, R two जो है वो जीरो है, फिर R one plus two R two, तो आर वन जो है वो जीरो है, आर वन ये रहा zero plus two into R two, R two जो है वन है, जीरो वन और गुना में ए। अब ये है अंतिम है तेरह है, थोड़ा सा ये भी इन्वर्स नहीं निकलेगा इसका भी, लेकिन इतना काम तो आपको करना ही पड़ेगा। दस दो गुने माइनस पाँच माइनस दस तो जीरो, माइनस दो प्लस दो जीरो, माइनस फाइव वन, एक प्लस दो गुना जीरो एक दो जीरो वन गुना में ए। आप साफ साफ देख सकते हो कि एक रो में अगर दोनों एलिमेंट जीरो हो जाएं तो यहाँ लिख सकेंगे कि A inverse does not exist.
ए इनवर्स एग्जिस्ट नहीं होगा। ठीक उसी प्रकार से इसका भी इनवर्स एग्जिस्ट नहीं होगा, क्योंकि एक गुना तीन करोगे तीन और तीन तिया नौ, बिल्कुल सेम टू सेम इसी टाइप का करोगे, एक गुना तीन तीन और तीन तिया नौ, ये ज़ीरो हो जाएगा दोनों का दोनों, और इस वजह से इसमें तीन गुना करके इसमें घटा दोगे ना तो ये पूरा का पूरा ज़ीरो हो जाएगा, और इस वजह से इसका भी ए इनवर्स नहीं निकलेगा, डज नॉट एग्जिस्ट, एग्जिस्ट नहीं होगा। ध्यान देना है ए इनवर्स एग्जिस्ट होने के लिए आपको एक बात का ख्याल रखना है कि अगर A inverse does not exist कब होगा, तो अगर हम किसी रो को किसी दूसरे रो में किसी संख्या से गुना करके घटावें या जोड़ें और हमको एक रो का कुल्हे का कुल्हे एलिमेंट ज़ीरो हो जाए, तो आप वहां लिख पाओगे कि ए इनवर्स एग्जिस्ट नहीं होता है। क्लियर? जी हाँ, कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। चलिए अगला वीडियो आपको बना करके देते हैं, तीन गुना तीन ऑर्डर का इनवर्स कैसे निकलेगा उसके बारे में अगला वीडियो बनाते हैं, ठीक है।